हेलो भाइयों, कैसे हैं आप लोग। आज फिर हम एक नई वीडियो लेके आ गए हैं जिसमें आज आपको हम बताएंगे gree Ductable AC के बारे में। पहले भी मैं इसके ग्री के ऊपर और वीडियो बना चुका हूं। ये आज हम बताएंगे आपको। इसमें एरर आ रहा है, एक एसी हमारा सही चल रहा है। आप देखिएगा थर्मोस्टेट में आपको E6 नज़र आ रहा है और दूसरा वाला जो थर्मोस्टेट है हमारा वो सही चल रहा है। ये देखिए, इसमें हमारा जो राइट में है वो हमारा E6 आ रहा है, इसमें एरर आ रहा है। तो आज चेक करेंगे हम इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, मैं आपको बताऊंगा। वीडियो पूरी देखिएगा जिससे कि आपको पता चलेगा क्या फॉल्ट था और हमने कैसे रिपेयर किया है। और अगर आप पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए। हमारे चैनल पे आपको रेस्टोरेंट से जुड़ी हुई हर एक मशीन की वीडियो मिलेंगी जो कि मिडिल ईस्ट और यूरोपियन कंट्री वगैरह में यूज होती हैं। आप लोग एसी वगैरह का तो काम करते ही हैं, अगर रेस्टोरेंट लाइन की नॉलेज लेंगे और रेस्टोरेंट लाइन में जाएंगे तो एक अच्छी सैलरी उठा सकते हैं। आउट ऑफ कंट्री में, इंडिया से बाहर किसी भी कंट्री में आपको एक अच्छी जॉब मिल सकती है। तो भाइयों, हम आ गए हैं आउटडोर के पास में। आप देख रहे हैं कवर खोल लिया हमने आउटडोर का और राइट वाला एसी जो है हमारा वो सही चल रहा है। तो दोनों डक्टेबल हैं, आठ आठ टन के हैं, यानी कि एट एट टन है, सिक्सटीन टन दोनों टोटल लगा है। अभी हम चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम हो रही है। जो E6 हमारा एरर है वो E6 हमारा फेस से रिलेटेड है, यानी कि या तो फेस मिसिंग होगा या फेस रिवर्स होगा या फिर हमारी जो रिले है उसके अंदर प्रोटेक्शन रिले है, phase protection relay, वो ख़राब होगी। तो भाई फेस तो हमारे ठीक है क्योंकि बराबर वाला एसी भी सही चल रहा है और इसके भी फेस हमने चेक कर लिए, फेस ठीक है। तो अभी हम रिले चेक करेंगे जो हमारी प्रोटेक्शन रिले है। इसमें क्या है, पहले एक बार और प्रॉब्लम आई थी तो हमने खोल के थोड़ा इसको साफ़ करके जो इसकी अंदर पिन होती हैं उनको साफ़ करके लगा दिया था। पहले हमने खोला था तभी इसका जो लॉक टूट गया था, तो अभी हमने इसको टेप से चिपका रखा था। आपने देखा था कि हमने खोलने के टाइम इसको टेप लग, टेप हटा के इसको खोला था। तो पहले एक बार प्रॉब्लम आ चुकी है। तो इस तरह से अगर आपके सामने प्रॉब्लम आए तो आप भी उसको साफ़ करके ट्राई कर लें, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हर बार आपकी रिले ठीक हो जाएगी। ठीक है, कभी-कभी क्या होता है काम, वो बोलते हैं ना कि जुगाड़ काम कर जाता है। आपने साफ़ सफाई किया, काम चल गया, हिलाया, अभी मैं और हिला रहा हूँ, ट्राई कर रहा हूँ, तो चल सकती है, बट कंफर्म नहीं है कि चल जाए। तो ट्राई करेंगे, अगर नहीं चलेगी तो हम इस रिले को चेंज करेंगे। इसमें जो दो पत्ती होती हैं, यानी कि लाइन को इन और आउट करने के लिए, वो अगर मिलेंगे नहीं दोनों आपस में तो वो काम नहीं करेंगे। तो उनको थोड़ा चेक कर लें आप खोल के।
कभी कभी क्या होता है, अगर थोड़ा डस्ट वगैरह या कार्बन वगैरह पिन पे आ जाता है तो वो साफ़ करने से काम कर जाती है रिले। और इस तरह से अगर कुछ इंटरनल प्रॉब्लम है तो वो काम नहीं करेगी, तो आपको चेंज करनी पड़ेगी। तो चलो हम इसको फिक्स कर देते हैं और चेक करेंगे कि ये ऑन होती है नहीं। और बाकी इसका क्या काम है और ये कैसे काम करती है, तो मैं इस चीज़ को बता दूं आपको कि हमारे कुछ भाई हैं नए, उन लोगों को नहीं मालूम होगा तो इसलिए मैं बता देता हूँ। इसके कनेक्शन में मैं आपको लोगों को बता देता हूँ, बाकी ज़्यादातर भाई लोगों को पता है कि इसका क्या काम है। तो आप देख रहे हैं ये रेड वाला वायर और ये ब्लैक वाला और ये ब्लू वाला, ये तीनों हमारे लाइन वन, लाइन टू और लाइन थ्री हैं। यानी कि तीन फेज़ जो हमारे आ रहे हैं वो तीनों फेज़ हमारे इस रिले के ऊपर आएंगे। और आप देख रहे हैं एक हमने इस पर लाइन ली है, यानी कि फेज़ वन से हमने एक लाइन ले ली है उधर से। और ये रेड वाला जो हमारा वायर है, आप रेड वाला वायर देखेंगे हमारा, वो हमारा बोर्ड में जा रहा है। ये देखिए, ये हमारे बोर्ड में फेस आ रहा है, इसके जस्ट बराबर में फ्यूज़ लगा है। तो इसकी सप्लाई हमारी इन हो रही है, यानी कि बोर्ड में हमारी ये सप्लाई आ रही है। और जैसे ही सप्लाई आएगी वैसे आप ये देख रहे हैं लाइट जो एलईडी लगी हुई है वो दोनों हमारी जल जाएंगी, एक रेड जलेगी और एक हमारी ग्रीन जलेगी। तो जब तक इसके अंदर पावर नहीं आएगी ये तो हमारा एसी ऑन नहीं होगा, यानी कि आउटडोर ऑन नहीं होगा। बाकी ये कुछ प्रॉब्लम है शो करेगा उधर रिमोट में। और ब्लू से हमारी रेड में सप्लाई कैसे जाएगी वो मैं आपको बताता हूँ कि इधर से जब हमारी रिले में तीनों फेस ठीक आएंगे तो ब्लू वाली लाइन रेड पे पास हो जाएगी, यानी कि रिले कमांड देगी कि हाँ अभी सब कुछ ठीक है, तीनों फेस आ रहे हैं और तीनों फेस ठीक हैं, रॉन्ग नहीं है या फिर रिवर्स नहीं है, तो सप्लाई वो उसको दे देगी और वो
फिर बोर्ड हमारा ऑन हो जाएगा।
तो ब्रेकर ऑन कर दिया। अभी चेक करते हैं कि हमारी जो रिले है वो ठीक है या नहीं है। अभी देखिए आप फेस आ रहे हैं, तीनों फेस आ रहे हैं इसमें, बट हमारे बोर्ड पर अभी तक सप्लाई नहीं आई है, तो हमारी रिले काम नहीं कर रही है ठीक से। आप रिले को चेक करने के लिए आप इनपुट जो लाइन हमारी आ रही है ब्लू लाइन, रेड पे चेक कर सकते हैं कि आउटपुट दे रही है नहीं है। तो आउटपुट इसका नहीं निकल रहा है, तो हमारी यानी कि रिले ख़राब है। इसका दूसरा तरीका क्या है, उससे आप एसी भी चला सकते हैं। अगर आपका एसी बंद पड़ा है और आप चलाना चाहते हैं तो ये दोनों लाइनों को आप आपस में मिला दें। अभी क्या है, हमारा बाईपास हो गया, अभी हमारी रिले का जो कनेक्शन थे वो हट गए हैं और ये देखिए हमारे बोर्ड में पावर आ गई है, दोनों लाइट जल गई हैं, रेड वाली और, और ग्रीन वाली।
तो इस तरह से आप टेम्परेरी आप अपने एसी को चला सकते हैं। अगर आपके यहाँ फेस रिवर्स नहीं होते हैं, मिसिंग नहीं होते, तो आप कुछ टाइम चला सकते हैं जब तक आपको रिले ना मिले। देखिए मैंने इसके वायर निकाल दिए हैं अभी कंप्रेसर के और इसका फ़ैन का वगैरह का कॉइल का वायर निकाल दिया है। सिर्फ अभी मशीन हम चेक कर रहे हैं, जब कंप्लीट ठीक हो जाएगी उसके बाद हम लगाएंगे। तो हमारी रिले ख़राब है, अब इसको हम चेंज करेंगे, इसको निकाल के दूसरी लगाते हैं। ये रिले काम नहीं कर रही है। तो भाई रिले हमारी आ गई है, अब इसको चेंज करेंगे, इसको निकाल देते हैं पुराने वाले को, नए वाले को लगाएंगे। बट क्या हुआ है कि हमारी जो रिले है वो सेम नहीं मिली है, क्योंकि ये ग्री ऐसी है, यहाँ पे इसके पार्ट्स नहीं मिलते हैं, ऑर्डर करके मंगाने पड़ते हैं। उस डीलर के पास भी नहीं है जिससे ये एसी ख़रीदा था, वो बोल रहा था कि मतलब मंगाने पड़ेंगे, तो उसमें मंगाने में काफ़ी टाइम लग जाता है बाहर से। अफ्रीका में ये सब पार्ट्स का बहुत मसला है, मैंने पहले भी आपको बताया, टाइम लग जाता है। तो अभी हमें क्या करना है, अभी आप देखिए मैं ये वाली चेंज करूँगा इसका, ये मेड इन इंडिया है और इसका नाम मतलब अलग-अलग लोग लेते हैं, कोई फेस मॉनिटरिंग रिले बोलता है, कोई Phase Protection Relay बोलता है, Phase Failure Relay बोलते हैं। तो अलग-अलग नाम से ये काफ़ी आती हैं और अलग-अलग तरीके से मतलब आपको मिलेंगी। तो मैं आज आपको बताऊंगा कैसे इसको लगाना है और कैसे इसके कनेक्शन करेंगे, ये भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये नई है और वो हमारी इस तरह की थी, तो दोनों में बहुत फ़र्क है। आप देख रहे हैं काम दोनों का क्या, जितनी भी आती हैं इस तरह की सबका काम एक ही होता है, बट आपको देखने में अलग लगेंगी, थोड़ा कंफ्यूज होगा क्योंकि उसमें आपको वायर दिखाई देंगे कि इसमें चार वायर हैं, उसमें नीचे तीन कनेक्शन हैं, ऊपर पाँच हैं, इस तरह से आपको लगेगा। तो हमें उसे लगाने के लिए पहले ये इसका चैनल बैठाना पड़ेगा, क्योंकि ये इस तरह से स्क्रू में नहीं लगेगी। जैसे हमारे ब्रेकर लगते हैं, एमसीबी वगैरह लगती हैं, उस तरह से ये इसके लॉक हैं, तो उसी में बैठेगी। तो उसे बैठाने के लिए पहले हम इस चैनल को बैठा लेंगे इसके अंदर के लिए। आप ड्रिल मशीन से इस तरह चैनल को काट के इस तरह से बैठा लें अंदर। तो मैं आपको इसको कनेक्शन भी बता देता हूँ, क्योंकि थोड़ा सा अलग आपको लगेगा देखने में। तो ये इस तरह से पीछे से लॉक करके बैठेगी। आपने अगर ब्रेकर लगाए होंगे एमसीबी वगैरह, तो उस तरह से ही सेम इसके भी माउंटिंग है, उस तरह से बैठती है। तो चलो अब इसके कनेक्शन करते हैं। अभी आप देख रहे हैं ये एल वन है, तो हम एल वन पे पहला मतलब जो है फर्स्ट वाला फेस दे देंगे इसको, और एल टू पे हमारा जो ब्लैक वाला फेस था वो दे देंगे। जैसे जैसे आपके एल वन, एल टू और एल थ्री हों, उसी हिसाब से आप इधर कनेक्शन करें, यानी कि कलर ना देखें कलर क्या है, जो आपके L one, L two, L three हैं उसी हिसाब से लगा दें।
तो हमने L one, L two, L three लगा दिया, तीनों कनेक्शन इसके वायर के लग गए हैं। फेस लगने के बाद में अभी क्या करना है, हमने ऊपर से एक लाइन ली है। पहले भी आपने देखा था कि फेस वन से लाइन ली थी जो नीचे जाएगी। अब इसमें हमें पंद्रह नंबर पे इसको कनेक्शन देना है। इसका एक लूप लेके ऊपर से फेस का वो हम पंद्रह नंबर पर लगा देंगे। अब इधर से यही फेस समझ लो आप, जैसे ही रिले ऑन होगी और यही आउटपुट करती है, यानी कि इनकमिंग लाइन है और ये फिर आउटपुट देगी इस वाले वायर को। ये जो वायर है वो आपको ने देखा था कि ये बोर्ड का वायर है। तो पहले इसमें थिम्बल लगा था तो इसको हम काट देंगे। तो मैं अभी इसको लगाऊंगा नहीं, पहले अभी आपको चेक करके दिखाता हूँ। पहले इसको ऑन करके दिखाऊंगा मैं आपको कैसे ये काम करेगा। पावर ऑन करते हैं और इसको चेक करेंगे। तो हमने देखिए पावर ऑन कर दी है और हमारी लाइन ये देखिए ग्रीन जो लाइट हमारी जल गई है। अभी इसके अंदर पावर आ गई है। अभी देखिए, अभी मैं आपको दिखाता हूँ इधर से आउटपुट निकलता है या नहीं। ये देखिए फेस हमारा, ये देखिए ये हमारा आउटपुट रिले दे रही है। तो जो दूसरा वाला पॉइंट है हमारा उस पर नहीं निकलेगी। अभी मैं अभी आपको दिखाता हूँ इसमें बोर्ड का वायर लगा के। ये देखिए लाइन हमारी इसमें आ गई। अभी बोर्ड हमारा ऑन हो गया है, पूरा सर्किट ऑन हो गया। तो हमारी रिले बिल्कुल काम सही कर रही है। अभी इसने आउटपुट दे दिया और हमारी सर्किट में भी पावर आ गई है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि रिले कि अगर रिले में फेस उल्टे आएंगे या फिर फेस रिवर्स आएंगे या फेस मिसिंग आएंगे तो वो काम करेगी या नहीं करेगी। अभी क्या हम आप देख रहे हैं, ये फेस रेड इधर वाला है, एल वन है रेड वाला, और ब्लैक वाला जो ब्लैक वाला है वो हमारा एल टू है। अभी हम फेस को रिवर्स करेंगे। अभी फेस हम चेंज करते हैं, इधर देखिए फेस हमारे चेंज हो गए हैं, आप देखिएगा। रेड वाला जो था पहले इधर था और ब्लैक वाला जो था एल वन पे था, तो दोनों हमने फेस चेंज कर दिए हैं। अभी हम चेक करेंगे क्या, यानी कि हम चेक करेंगे कि हमारी रिले ठीक से लगी है, काम करेगी या नहीं करेगी। तो देखिए मैंने लाइन अभी ऑन कर दी है, पावर आ गई है, तीनों फेस आ रहे हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ रिले में। ये देखिए पहले ब्लिंकिंग नहीं कर रही थी लाइट, अभी ब्लिंकिंग कर रही है। पहले आपने देखा था कि ये लाइट जो ब्लिंकिंग कर रही है कंटिन्यू जल रही थी और पावर हमारी आउटपुट दे रही थी। तो अभी ब्लिंकिंग कर रही है, यानी कुछ एरर है, कुछ प्रॉब्लम है, जिस वजह से कि लाइट हमारी अभी आउटपुट में भी आपको दिखाता हूँ, आउटपुट भी नहीं देगी। ये देखिए हमारी इनपुट लाइन है जो ऊपर से हमने लूप लिया है, और अभी मैं इसमें दिखाता हूँ जो वायर हमारा लगा है, ये देखिए आउटपुट नहीं दे रही है। तो यानी कि अभी हमारी जो रिले हमने लगाई है Phase Failure Relay, वो बिल्कुल ठीक काम कर रही है। अगर बाई चांस अगर फेस चेंज हो जाते हैं, रिवर्स हो जाते हैं या फेस मिसिंग हो जाता है तो हमारा यूनिट काम नहीं करेगा। इससे सेफ़ रहता है कि हमारा एसी, हमारा कंप्रेसर, एवरीथिंग इज़ गुड रहती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ख़राब नहीं होते हैं। ये ब्लोअर अभी मैं चला होता हूँ आपको, ये देखिए उल्टा चल रहा है, ये ब्लोअर उल्टा चल रहा है। आप देख रहे होंगे नीचे की तरफ जो पत्ते पड़े हैं वो सब निकल रहे हैं, तो हवा अभी उल्टी चल रही है। तो डायरेक्ट चलाने से अभी ऑन हो रहा है। तो फेस हमने चेंज कर दिए हैं दोबारा से, जैसे थे L one, L two, L three. और अभी आप देख रहे हैं, ये देखिए लाइट कंटिन्यू चल रही है और लाइट हमारी एलईडी दोनों जल गई हैं। तो पावर हमारी सर्किट पे पहुंच गई है, अभी एसी हमारा ऑन हो गया है। तो आप समझ गए होंगे कि किस तरह से हमें इसके कनेक्शन करने हैं और कैसे हमें चेक करनी होती है। अगर हमें दोबारा से नहीं लगाने के बाद भी आप एक बार चेक करें, कंफर्म करें। तो मैं अभी अंदर आया हूँ, आप देख रहे हैं ये दोनों हमारे यूनिट हैं। अभी हमारा जो E6 आ रहा था एरर वो निकल गया है, अभी नहीं आ रहा है और हमारा यूनिट चल रहा है। आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है हमारी, अगर आप पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए। हमारा नया चैनल है, आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। और मेरा चैनल बनाने का मोटिव भी यही है, आप लोग को पता होगा कि जो वीडियो मैं बनाता हूँ के एफ सी और रेस्टोरेंट की और पोल वगैरह की, वो वीडियो आपको किसी भी हिंदी चैनल या उर्दू चैनल पर नहीं मिलेंगी। सिर्फ यही मोटिव है मेरा बनाने का कि मैं बनाऊँ वीडियो इस तरह की मशीनों की प्रॉब्लम जो आती हैं बंदों के सामने, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती हैं, क्योंकि मेरे सामने भी बहुत सारी प्रॉब्लम आई हैं। जब मैं शुरू शुरू में इस लाइन में आया था रेस्टोरेंट लाइन में, तो मेरे सामने ऐसी मशीनों की प्रॉब्लम आती थी, तो मैं यूट्यूब खोल के चेक करता था कि कहीं से कुछ मुझे हेल्प मिल जाए, या किसी बंदे से फ़ोन करके पता करता था कि भाई मेरे सामने ये प्रॉब्लम आ रही है, कैसे सॉल्व होगी। ज़्यादातर यूट्यूब पे इंग्लिश में वीडियो पड़ी हुई हैं और वो भी उनमें ज़्यादा कुछ नहीं है। तो बस यही मोटिव है कि मेरा वीडियो बनाने का और अपने चैनल को खोलने का कि आप लोगों तक हेल्प मिले। और आप लोग किसी भी साइट पे अगर फंस रहे हैं तो कमेंट करके पूछिए, मैं ज़रूर बताऊंगा। तकरीबन मुझे 8 साल हो चुके हैं इसी लाइन में, के एफ सी और पोल वगैरह पिज़्ज़ा हट में। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और ज़्यादा तो चैनल को ज़रूर Subscribe करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।